हाय गाइस, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप घर पे sheet mask कैसे बना सकते हैं बिना किसी पैसे को खर्च किए या बहुत कम पैसों में जो है आप इन sheet mask को तैयार कर सकते हैं। मैं आज आपको अलग-अलग वेरिएंट के sheet mask बनाना बताऊँगी और इन सभी को बनाना घर पर बहुत ही आसान है, बहुत ही सस्ते में बन जाता है। आ, आप सभी को पता है कि मार्केट में जो है वो काफ़ी कॉस्टली आते हैं sheet mask, इस वजह से जो है हम लोग कई बार इस्तेमाल भी नहीं कर पाते हैं उनको। तो आज मैं आपको घर पे जो है वो sheet mask बनाना बताऊंगी। ये सच में काफ़ी अच्छा वर्क करता है और इसका जो कॉस्ट है वो आपको बहुत कम पड़ेगा, तो आप भी जो है वो इसको रेगुलर यूज़ कर पाओगे। वीक में एक बार जो है हमें sheet mask ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे आपकी ड्राई स्किन है, चाहे आपकी कॉम्बिनेशन स्किन है, चाहे आपकी ऑयली स्किन है, इसे हर स्किन टाइप के लोग जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। sheet mask जो होता है वो हमारे स्किन को डीपली हाइड्रेट करने का काम करती है, तो हाइड्रेशन जो है हमारे स्किन को वो हर एक स्किन टाइप वालों को ज़रूरत होती है। तो अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तो आप Apple cider vinegar को लेके बना सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम है, ऑयली स्किन की प्रॉब्लम है, तो आप tea tree का भी बना सकते हैं, आप ग्रीन टी को लेकर बना सकते हैं। और अगर आप ग्लोइंग स्किन चाहते हैं, आपको ब्राइटनेस चाहिए, तो आप एलोवेरा जेल के साथ जो है वो बना सकते हैं। और भी अगर आप फ्रूट sheet mask चाहते हैं, क्योंकि अगर अभी जो है वो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा fruit sheet mask भी आए हैं, तो आप चाहें तो पपाये के पल्प को लेकर उसका sheet mask बना सकते हैं, स्ट्रॉबेरी का पल्प लेके आप उनका भी sheet mask बना सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें जो हैं वो आपको घर में मिल जाएंगी, घर में फ्रूट्स आते ही हैं आपके, तो ये सब चीज़ें जो है वो घर में बनाना बहुत आसान है और इसके रिज़ल्ट भी जो है वो काफ़ी अच्छे ही रहते हैं। मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि आप लगाएंगे और आप गोरे हो जाएंगे, आप लगाओगे आप आप लगाओगे और अभी के अभी आपको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिल जाएगा, बट कुछ ना लगाने से बेटर है कि आप इन सभी ऑप्शंस को ट्राई करिए। ये सच में काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करती हैं आपके स्किन पे। आ, मैंने इससे पिछले वीडियो में आपको Apple cider vinegar के काफ़ी सारे बेनिफिट्स जो है वो बताया था। वो सच में बहुत अच्छे से आपके स्किन के लिए काम करता है। वो किस आ, किस वजह से काम करता है, उसके अंदर ऐसा क्या पाया जाता है जो आपके स्किन के लिए बेनिफिशियल होता है, तो वो भी मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है, तो आप एक बार जाके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले जो है वो sheet mask को बनाना स्टार्ट कर देते हैं। आ, उसके लिए हमें चाहिए होगा ये काया का वेट वाइप्स, आप देख सकते हो ये हंड्रेड रुपीज़ का पैकेट इसके ऊपर लिखा हुआ है, बट ये आपको हंड्रेड रुपीज़ से भी कम में ही मिल जाता है। इसमें थर्टी पीस आता है, तो पर पीस आपको थ्री रुपीज़ पड़ेगा। कि सस्ता है। आप मार्केट से जब आप sheet mask लेते हो तो सौ डेढ़ सौ रुपये तक का आता है। मैंने एक sheet mask का भी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया था लॉरियल ब्रांड का, तो वो sheet mask काफ़ी अच्छा था, रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा लगा मुझे उसका, और आप लोगों ने भी बहुत ज़्यादा पसंद किया था।
आपको मार्केट में जो है वो चॉकलेट शीट्स भी जो है वो मिल जाते हैं, तो वो भी अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। अगर आप लेना चाहते हो तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूँगी, आप वहाँ से चाहो तो एक बार ट्राई कर सकते हो। और इसका भी जो लिंक है वो मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए पहले सबसे पहले इस sheet mask को निकाल लेते हैं।
तो ये कुछ इस टाइप का आपको कॉटन का शीट मिल जाता है। तो आप इसको पहले पूरी तरीके से ओपन करके फैला लीजिए। उसके बाद इसको डबल फोल्ड कर दीजिए, बीच से जो है वो फोल्ड कर दीजिए आप इसको। उसके बाद आप एक एक इंच का माप ले लीजिए और उसके बाद आप थर्ड फोल्ड कर लीजिए इसको। उसके बाद आप ऊपर से जो है वो तीन उंगली का साइज़ ले लीजिए, जितना आपका फोरहेड का साइज़ होता है। और उसके बाद जो है आप अपनी आईज़ की कटिंग लगा लीजिए। आप देखिए इस तरीके से फोल्ड करके जो है वो छोटा सा कट लगाना है आपको। बहुत आसान है ये बनाना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, जैसा वीडियो में बताया जा रहा है बस वैसे वैसे कट लगाते जाइए। उसके बाद जो है इसको आपको ओपन कर लेना है, थर्ड फोल्ड जो आपने किया है उसको ओपन कर लेना है, डबल फोल्ड जो है उसको रहने देना है। उसके बाद तीन उंगली का गैप फिर से ले लेना है आँखों के पास से ही, और उसके बाद जो है वो नोज़ का कट लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप इस तरीके से जो है साइज़ ले सकते हैं। और बस ये नोज़ का जो शेप है वो कट हो चुका है। उसके बाद जो है नोज़ के पास से एक फिंगर का जो है वो और डिस्टेंस ले लीजिए ताकि आपका जो अपर लिप्स का एरिया है वो कवर हो जाए। और वहाँ से जो है वो आप अपने माउथ का जो एरिया है वो कट कर सकते हैं। बस हल्का सा आपको डबल कट लगा देना है वहाँ पे और एक्स्ट्रा जो टिश्यू है उसको निकाल दीजिए। तो आप देख सकते हैं हमारा sheet mask जो है वो प्रॉपर बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए मैं अब आपको फेस पे लगा कर दिखा देती हूँ। तो ये देखिए sheet mask जो है वो रेडी है। तो अब चलिए इसका हम सिरम बना लेते हैं पहले।
तो यहाँ पर जो है वो मैंने एलोवेरा जेल इस बाउल इस प्लेट के अंदर निकाल लिया है और इसके अंदर जो है वो मैं tea tree ऑयल भी जो है वो डाल दूँगी। थोड़ा सा मैंने डाला है और थोड़ा सा और मैं डाल रही हूँ। तो एक चम्मच जितना और डाल लिया है और मैंने इसके अंदर जो है वो दो से चार ड्रॉप जो है वो नींबू का रस डाल दिया है। और अब इन सभी को बहुत अच्छे तरीके से जो है वो आपको मिक्स करना है। आपका प्लेट जो है वो पहले से ही क्लीन होना चाहिए, बिल्कुल भी गंदा प्लेट नहीं लेना है या गंदा शीट नहीं लेना है आपको। सारी चीज़ें क्लीन रखिएगा क्योंकि ये सब चीज़ें जो है वो आपके अपने फेस के ऊपर लगने वाला है। तो इन सब चीज़ों का बस आप ख्याल रखिएगा। तो आप देखिए इसको बहुत अच्छे तरीके से आपको मिक्स करना है, थोड़ा सा टाइम लगता है इसको मिक्स करने में, लेकिन ये अच्छे से मिक्स भी हो जाता है। ग्रीन टी जो है वो आपकी एजिंग को डिले करता है, आपकी पफ़ी आइज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। आपको अगर पिंपल्स की प्रॉब्लम है, पिंपल स्कार्स की प्रॉब्लम है तो उसमें भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। और अगर आप धूप के कांटेक्ट में जाते हैं, यूवी रेस के कांटेक्ट में जाते हैं और आपको सन बर्न हो जाता है तो उससे भी ये रिलैक्स देता है। तो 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 ये ग्रीन टी जो है वो काफ़ी बेनिफिट है ग्रीन टी के। तो आप चाहें तो वीक में एक बार जो है वो गर्मियों में ग्रीन टी का जो है वो पैक इस तरीके से लगा सकते हैं sheet mask में लगाकर। तो चलिए अब sheet mask को इसके अंदर डिप कर लेते हैं और उसके बाद अपने फेस के ऊपर अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों मैं जो इसको बना रही हूँ तो मैं बस ये नहीं कह रही कि आप इन्हीं सब चीज़ों को डाल के बनाइए, आपको जो अच्छा लगता है आपके स्किन पे जो भी सूट करता है ना, आप उसको यूज़ करके और बना सकते हैं। आप देखिए इस sheet mask ने कितने अच्छे तरीके से जो है वो सिरम को अब्जॉर्ब कर लिया है और अब इस सिरम को आप अपने फेस के ऊपर लगाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छा जो है वो रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। ये जो लिक्विड शीट्स आते हैं ना, इनमें ऑलरेडी जो है वो थोड़ा बहुत लिक्विड होता ही है, सिरम होता है, बट हम इसको बहुत अच्छे से sheet mask बना रहे हैं तो मैं थोड़ा सा इसको टैप टैप करके जो है वो इसके अंदर सिरम अब्जॉर्ब करवाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि हमारी स्किन को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले इस सिरम का।
स्मेल काफ़ी अच्छी आ रही है। आपके हाथ जो हैं वो प्रॉपर क्लीन होने चाहिए तो आपको अच्छा रिज़ल्ट जो है वो देखने को मिलेगा इस sheet mask का। हाथों के ऊपर जो है वो काफ़ी बैक्टीरिया होते हैं तो वो आप स्किन पे अप्लाई मत कीजिए बिना हाथ को धोए हुए। तो देखिए इसको मैंने बना लिया है और अब बारी है इसको अपने फेस के ऊपर लगाने की। तो आप देख सकते हैं ये जो sheet mask है हमारा वो बन के रेडी हो चुका है। तो दो मिनट के लिए इसको हम साइड में रख देते हैं। और जिन लोगों को भी एक्ने की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा पिंपल्स की प्रॉब्लम है, तो मैं उन लोगों के लिए भी एक और sheet mask यहाँ पर बना के दिखा देती हूँ। तब तक ये अच्छे से लिक्विड भी अब्जॉर्ब कर लेगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे एक और sheet mask जो है वो मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। तो चलिए अब इसका सिरम बना लेते हैं। तो उसके लिए हमें लेना है एलोवेरा जेल। आप एक स्पून जो है वो एलोवेरा जेल ले सकते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने आधा चम्मच जो है वो Apple cider vinegar का ले लिया है। तो आपको Apple cider vinegar जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं लेना है यहाँ पर। और मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक चम्मच पानी, क्योंकि Apple cider vinegar को आप डायरेक्ट नहीं लगा सकते हैं, आपको पानी के साथ ही डाइल्यूट करके लगाना होगा। तो इसको भी बहुत अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं इस sheet mask को अभी सीरम के अंदर डिप कर दे रही हूँ। आप Apple cider vinegar का जब sheet mask यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ी सी स्मेल आ सकती है, बट कोई बात नहीं, आप लगा लीजिए। अगर आपकी ऑयली स्किन है, अगर आपकी स्किन पे एक्ने है तो आपको, आप जब 10 मिनट बाद 15 मिनट बाद अपने sheet mask को निकालेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। आपकी स्किन से ऑयल जो है वो काफ़ी कम हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो sheet mask की काफ़ी अच्छी है। आ, तो आप ये बोलोगे कि इसको हम sheet mask के साथ क्यों अप्लाई करें, हम डायरेक्ट जो है वो लिक्विड बनाकर अपनी स्किन के ऊपर भी तो अप्लाई कर सकते हैं। बट sheet mask लगाने का फ़ायदा ये होता है कि ये चीज़ें जो है वो ज़्यादा देर तक आपके स्किन के अंदर अब्जॉर्ब होती है, इससे जो है इसके रिज़ल्ट आपको ज़्यादा अच्छे मिलते हैं। अगर आप डायरेक्ट इस लिक्विड को अपने स्किन के ऊपर लगाएंगे तो ये हवा के कांटेक्ट में आकर दो से तीन मिनट में जो है वो ड्राई हो जाएगा। लेकिन कोई भी चीज़ को आपके स्किन को बेनिफिट देने के लिए कम से कम 10 से 15 मिनट रखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ही आपको जो है उसके अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो उसको आप इस तरीके से sheet mask के अंदर डाल के लगा सकते हो। तो जो है ये लंबे समय तक जो है वो आपके स्किन पे लगा रहता है, लंबे समय तक जो है वो आपकी स्किन को नरिशमेंट देता है।
तो इसके बेनिफिट जो है वो आपको काफ़ी अच्छे मिलेंगे। तो चलिए अब इस sheet mask को अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप दोनों sheet mask मेरे रेडी हो चुके हैं। तो Apple cider vinegar वाला sheet mask जो है वो मैं अपने हस्बैंड को दे दूँगी लगाने के लिए बिकॉज़ उनका ऑयली स्किन है। और ये वाला sheet mask जो है नॉर्मल ग्रीन टी वाला वो मैं लगाऊँगी क्योंकि मेरी स्किन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, दाने वगैरह कुछ भी नहीं है, मेरी स्किन भी जो है वो ऑयली नहीं है, ठीक ठाक स्किन है मेरी। आ, तो मैंने अभी अपने स्किन के ऊपर जो है वो कुछ भी नहीं लगा रखा है, जस्ट फेस वॉश किया है और ये लिप बाम लगाया है, तो इतना आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप इस sheet mask को देख सकते हैं, ये बिल्कुल गीला हो चुका है सीरम के साथ और अब आप इसको अपने स्किन के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। और जब आप इस sheet mask को बनाकर रेडी कर लोगे ना तो आपको ये बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने इसको घर पे बनाया है, ये बिल्कुल मार्केट जैसा ही लगता है। मैंने मार्केट के भी sheet mask यूज़ किए हैं, बिल्कुल इसी तरीके से गीले रहते हैं वो सीरम के साथ। तो चलिए अब इसको स्किन पे अप्लाई कर लेते हैं और उसके बाद मैं बताती हूँ कि इसका रिज़ल्ट जो है वो कैसा है। तो आप देख सकते हो मैंने इस sheet mask को निकाल लिया है और अभी भी जो है इसके अंदर काफ़ी सारा जो है वो लिक्विड है, काफ़ी सारा जो जेल है वो अभी भी है इसके अंदर। और मेरी स्किन पे भी जो है वो काफ़ी सारा लिक्विड अभी है। काफ़ी हाइड्रेटिंग लग रही है मुझे मेरी स्किन, काफ़ी मॉइस्चराइज लग रही है। जैसा मैंने मार्केट वाला फेस सीरम यूज़ किया था, face sheet mask यूज़ किया था, उसका रिज़ल्ट मुझे मिला था, वैसे ही मुझे अभी भी फ़ील हो रहा है। तो एक बार मैं अपने फेस को क्लीन कर लेती हूँ और मिरर में देख कर आती हूँ कि इसका रिज़ल्ट जो है वो कैसा आया है एक्चुअल में। उसके बाद जो है मैं आप लोगों को बताऊँगी कि इसका एक्चुअल रिज़ल्ट जो है वो कितना अच्छा आया है। तो फ्रेंड्स मैंने अपना फेस जो है वो थोड़ा सा क्लीन कर लिया है ताकि आपको जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से रिज़ल्ट जो है वो समझ में आ पाए। तो आप देख सकते हो मेरी स्किन जो है वो काफ़ी हाइड्रेट लग रही है, काफ़ी क्लीन लग रही है, बहुत अच्छा मतलब हाइड्रेटिंग फील हो रहा है मुझे अपने स्किन पे, बहुत सॉफ्ट भी लग रही है मेरी स्किन। तो इसका रिज़ल्ट जो है वो बिल्कुल जो मार्केट का sheet mask आता है ना वैसे ही रिज़ल्ट आपको देखने को मिलता है। वो वाला भी जो sheet mask मैंने यूज़ किया था उसका भी जो रिज़ल्ट था वो काफ़ी अच्छा रहा था। आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, हल्का सा आपकी स्किन में एक ग्लो लाता है, आपकी स्किन को सॉफ्ट करता है। वही सब चीज़ें जो है वो इस sheet mask ने भी किया है। तो हम कह सकते हैं कि आप मार्केट के जो महंगे sheet mask है उनको ना यूज़ करके अगर आप चाहो तो घर पे ऐसे कॉस्ट इफ़ेक्टिव जो sheet mask है वो बना सकते हो। आ, हम बाहर इतने महंगे महंगे sheet mask नहीं ख़रीद पाते हैं कई बार, तो इस टाइप का जो sheet mask है वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा।
आपको मैंने दो वेरिएंट में बनाना बताया है, आप अलग-अलग वेरिएंट में बना सकते हो अपने स्किन टाइप के हिसाब से, अपनी चॉइस के हिसाब से। आप क्यूकम्बर वाला चाहते हो तो आप वो भी खीरे को घिस के उसके रस को मिलाकर लगा सकते हो। एलोवेरा जेल में थोड़े से नींबू का रस डाल दीजिए। तो ये सब चीज़ें जो है वो काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट आपको देती है। स्किन पे जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से जो है वो उसने मेरे काम किया है। रिज़ल्ट आप मेरी स्किन पे खुद देख सकते हैं। काफ़ी नेचुरल सा एक ग्लो आया है। रिज़ल्ट मुझे बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा वो नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमें तो हमें मोटिवेट करने के लिए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं ताकि वो भी जो है वो मार्केट के महंगे महंगे sheet mask को ख़रीदने से बच जाएं और घर पे इसी तरीके से कॉस्ट इफेक्टिव sheet mask बना सकें। Thank you for watching Video Tester. Bye.